नमस्कार दोस्तों, 12,460 shikshak bharti के अभ्यर्थी अगर जानना चाहते हैं कि किस प्रकार से आपकी जीत होगी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में और किस प्रकार से सभी को नियुक्ति पत्र वितरित होंगे, क्या कारण रहे और क्या कारण हो सकते हैं, इन सभी की जानकारी आपके ही जीरो Janpad के एक अभ्यर्थी हैं सत्य प्रकाश मधुकर जी। इन्होंने पूरी डिटेल से इस चीज़ को बताई है, तो इनकी ही पोस्ट से सारी चीज़ें आपको हम विस्तार से दिखाने वाले हैं क्योंकि आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देख लेंगे तो आप सारी जानकारी समझ जाएंगे कि आखिर में मामला क्या है और कब तक आपको नियुक्ति मिल जाएगी। याद रखिएगा, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर आप सब्सक्राइब किए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो देखिए, इन्होंने 12,460 जो मामला है उसका फाइनल करने की बात यहाँ पर कही है और सौरभ वर्मा जी हैं उनसे इनकी बात हुई। इन्होंने वहाँ पर क्या बात की और क्या कहा, पूरी चीज़ें हम आपको पढ़ के बताएंगे। साथियों, कई दिनों से लगातार हमारे पास कई लोगों के फ़ोन आ रहे हैं कि आज हमारी बातें सौरभ वर्मा से हुई। वो कह रहा था कि अब सौरभ वर्मा ये 12,460 के ही मेंबर हैं, कुलदीप सिंह के जी साथ रहते थे, चयनित हैं और नौकरी कर रहे हैं फिलहाल। लखनऊ से 12,460 के लिए कुछ नहीं हो सकता, जो होगा वो सुप्रीम कोर्ट से होगा, ऐसा उन्होंने कहा, अगर ये वही सौरभ वर्मा जी हैं तो। जितने लोग फ़ोन करते हैं इनके पास सबसे इनका एक यही जवाब रहता है कि सीजे सर ने हमें रूल में कुछ नहीं किया है, हम लोग तो फॉर्म भरने के ही हकदार नहीं हैं। ठीक है, यहाँ पर यानी कि जीरो Janpad की बात की जा रही है कि ये फॉर्म भरने के ही हकदार नहीं है। कायदे में केवल जो 51 Janpad में सीटें थीं उन्हीं के फॉर्म भराकर उनको नौकरी दी जाए। जिन 24 Janpad में सीटें नहीं थी ना उन्हें फॉर्म भराना चाहिए था और ना उन्हें नौकरी देनी चाहिए थी। साथियों, ये फॉर्म ना भरने के लिए सिंगल बेंच का आदेश है जो ये महोदय जी सर को दोषी ठहरा रहे हैं, और ये कारनामा इन्हीं लोगों की गलतियों से हुआ जो कि राजेश सिंह चौहान के अंतरिम आदेश को डबल बेंच में चैलेंज किया और फिर फाइनल सिंगल बेंच में भेज दी गई और तब तक बेंच बदल गई और इरशाद अली जी मिल गए जो 12,000 की जो पूरी सिलेक्शन सूची थी उसे रद्द कर दिया। जो लोग कहते हैं कि सिंगल बेंच में जीत हुई है वो जान लें कि इरशाद अली की जो सिंगल बेंच थी उन्होंने इस चयन सूची को पूरी तरह से रद्द किया है। इसके रद्द करने से ना जीरो Janpad रहा, ना 51 अचयनित रहे, ना 51 चयनित रहे, सभी का मामला खत्म हो गया यहाँ पर, अगर उस आदेश को पालन कराया जाए तो। कुल मिलाकर नए तरीके से भर्ती प्रक्रिया को शुरू किया जाए, ऐसा कहा गया उसमें। ठीक है, आगे देखते हैं।
इस महोदय को रूल से क्या चाहिए, जबकि रूल में सबको राहत मिली है सीजे बेंच से। ये महोदय तो सरकार के बनाए गए नियमों को खत्म करवाने के लिए गए थे, और यही नहीं, जितने लोग नियम को खत्म करवाने के लिए गए थे सबकी अपीलें खारिज हुई हैं। आगे देखते हैं क्या चीज़ें बताई गई हैं। आगे कहा गया है, छह खा को चैलेंज करने वाले मोहन लाल यदुवंशी की रिट खारिज हुई, जो कि 26/12/2016 की 12,460 की गाइडलाइन को बहाल किया गया। ये सब काम बिना सीनियर उतारे लखनऊ से हुआ। ढाई ढाई हजार रुपए लेकर याची बनाया गया था, लेकिन इन लोगों के द्वारा सबसे बड़ा याची कांड किया गया लखनऊ में। याचियों को का सारा रुपया गटक गए और सीनियर नहीं उतारा रूल में। इस महोदय से मैं यही पूछना चाहता हूं कि ये तिरपन बीस में क्यों गए? क्या तिरपन बीस इनकी अपील थी? ये एक अपील थी, ये अपने पार्टिसिपेट में की जो बातें क्यों नहीं इन्होंने की? तिरपन बीस तो पंद्रह हजार भर्ती से ही पेंडिंग थी, तो क्या उन लोगों को भी आज तक नौकरी नहीं मिली? लेकिन उनको तो नौकरी मिल गई है, वो सभी नौकरी कर रहे हैं। पंद्रह हजार में चाहे जीरो Janpad हो, अन्य Janpad के अभ्यर्थी हो, अन्य राज्य के अभ्यर्थी हो, सभी नौकरी कर रहे हैं। एक तरफ मोहित कहते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों जगह लगे हैं, और सौरभ वर्मा कहते हैं कि हाई कोर्ट से कुछ नहीं होगा। ये क्या माजरा है? यानी आप खुद मोहित के साथ रहकर भर्ती को पूरा नहीं कराना चाहते। वैसे मैं बहुत पहले से कह रहा हूं कि आप लोग ही शून्य Janpad को बर्बाद किए हैं। आप लोगों ने शून्य Janpad को इतना लूटा है कि आप लोगों को नौकरी की आवश्यकता नहीं है। शून्य Janpad के भाई बहन हमसे फ़ोन कर रोते हैं, लेकिन आप लोगों को जूं तक नहीं रेंगती। ये बात बिल्कुल सही है। कमेंट के माध्यम से चैनल पर भी अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, ये प्राप्त जानकारी मिलती रहती है। मेरी बातें आप लोगों से नहीं होती हैं क्योंकि आप लोगों को मेरी बातें अच्छी नहीं लगती। मैं जब भी आशीष तिवारी से बातें करता हूं यही कहता हूं, भाई इन लोगों से आप कहिए केस लिस्ट कराएं, मैं अभी भी हर स्तर पर तैयार हूं और ये बातें मैं सभी से कहता हूं। इस पोस्ट में आशीष तिवारी का कोई लेना देना नहीं है, ऐसा उन्होंने कहा। उसके बाद इन्होंने आगे बताया इस पोस्ट में, वैसे मैं बहुत पहले से कह रहा हूं कि आप लोग ही शून्य Janpad को बर्बाद किए हैं। और इसके बाद यहाँ पर इन्होंने बताया है आगे, ये महोदय कहते हैं कि हमने याची रूल में इसलिए बनाया कि शून्य का पक्ष और मजबूत होगा। ये महोदय एक तरफ हिंदी में मजबूती की बातें करते हैं और दूसरी तरफ अंग्रेजी में स्ट्रक्ट राउंड की बातें करते हैं। जब आप नियम ही खत्म करवा देंगे तो मजबूती कैसी? बिल्कुल यहाँ पर बात सही है। अगर नियम खत्म हो जाएगा तो किसी प्रकार की कोई मजबूती नहीं रहेगी, ना इक्यावन के लिए ना जीरो के लिए। शून्य Janpad का पक्ष लखनऊ से कहाँ से कमज़ोर है, अब यही महोदय बताएंगे। सारे नियम कानून तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इन्हीं की उपस्थिति में लिखे हैं। अपील में भी हारना है, आप हार जाएं। आप अपनी अपील में हार सकते हैं, लेकिन हम अपनी अपील में नहीं हार सकते लखनऊ से। ये जीरो जनपद की यहाँ पर बात की गई। बात इस पोस्ट को पढ़कर बताने का मुख्य मुद्दा ये था कि अभी तक क्या हुआ, आपके साथियों ने क्या किया, क्या नहीं किया, वो सभी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, इसलिए मैंने इस पोस्ट को आपके साथ शेयर किया है। और हम आपको बता दें, चाहे जो सीजे सर की बेंच है वहाँ से जो छः खा मोहित कुमार द्विवेदी की अपील है उसको अलग कर लिया गया है, वहाँ से भी निर्णय जीरो जनपद को मिलेगा, न्याय मिलेगा और उनको नियुक्ति का रास्ता वहाँ पर जरूर मिलेगा। वहाँ से इस प्रकार से आदेश अब नहीं आ सकता है कि पूरी सिलेक्शन लिस्ट रद्द की जाती है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि जो रूल है उसको जज महोदय ने पहले ही सही करार दे दिया है और इनके लिए अलग से एक रास्ता निकालेंगे, इतनी पावर है उनको। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट से निर्णय हंड्रेड यहाँ पर प्रतिशत तय है कि यही रहेगा कि जीरो जनपद को यहाँ पर मौका दिया जाएगा, चाहे वह इसी नियम के अनुसार से दिया जाए, चाहे सुप्रीम कोर्ट एक खुद का अलग से एक नियम तैयार करके जीरो जनपद को मौका दे सकता है, ये भी पावर है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर कहने का ये है कि जीरो जनपद को उनकी ज़िले में सीटें ना होने के कारण उनको एक समान मौका दिया जाएगा, ये बिल्कुल तय है, चाहे वो हाई कोर्ट हो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो। बहुत सारे लोग इधर उधर अफरा तफरी का माहौल करते हैं, बहकाते हैं लोगों को, उससे आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कुछ समय आपको और इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन 2021 में नियुक्ति का रास्ता जरूर खुलेगा। जीरो जनपद के जो भी अभ्यर्थी हैं, साथ में इक्यावन चयनित के जो भी अभ्यर्थी बचे हैं, उनको नियुक्ति यहाँ पर जरूर से जरूर मिलेगी। तो ये अपडेट थी और इस अपडेट्स में अगर आपको और कुछ पूछना है तो आप कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और ऐसी ही अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।